नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में एग्जाम एनालिसिस करेंगे RRB NTPC 2020 एग्जाम का। तो 3 फरवरी 2021 को जो सेकंड शिफ्ट रही है उसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हम इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ये सभी 100% रियल क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड ना हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है which of the following ministry presented the GST. तो जीएसटी जो प्रेजेंट किया गया था ये कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया था? तो आपको पता ही होगा कि फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है इसके द्वारा प्रेजेंट करा गया था जीएसटी को, गुड्स एंड सर्विस टैक्स को। तो ये क्वेश्चन पूछा गया आज की शिफ्ट में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Name of planning commission change to NITI Aayog in which year. तो ये आपको पता ही होगा नीति आयोग के ऊपर लगातार काफी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एग्जाम्स में, और आज की अगर हम सेकंड शिफ्ट की ही बात करें तो नीति आयोग के ऊपर दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो नीति आयोग का जो नाम था पहले वो प्लानिंग कमीशन था, तो प्लानिंग कमीशन को नीति आयोग में कौन से साल में कन्वर्ट किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा दो हज़ार पंद्रह। दो हज़ार पंद्रह में नीति आयोग नाम रख दिया गया था प्लानिंग कमीशन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, PM Narendra Modi inaugurated the Supreme Court of which country in July 2020। तो करंट अफेयर से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं उनके द्वारा कौन सी कंट्री का सुप्रीम कोर्ट है जिसको इनॉग्रेट करा गया था जुलाई 2020 में। तो इसका हमारा आंसर था मॉरिशस। तो मॉरिशस जो कंट्री है इनका जो सुप्रीम कोर्ट है वो इनॉग्रेट करा गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। कब? तो जुलाई 2020 में। Who is the youngest person to win Nobel Prize till 2020? तो नोबेल प्राइज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था ये आपके एग्जाम में कि नोबेल प्राइज 2020 तक जीते जाने वाली कौन सी सबसे यंगेस्ट व्यक्ति है। तो हमारा आंसर था मलाला यूसुफजई। मलाला यूसुफजई जो है ये एक पाकिस्तान की सिटीजन है जो कि यंगेस्ट पर्सन रहेंगी नोबेल प्राइज जीतने की 2020 तक। अगर हम अभी तक की बात करें तो यंगेस्ट पर्सन मलाला यूसुफजई ही है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, If litmus paper turns blue to red then its pH level will be. तो अगर लिटमस पेपर का कलर ब्लू से रेड में कन्वर्ट हो जाता है तो उसका जो पीएच लेवल होगा वो कितना होगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा लेस देन सेवन। तो अगर लिटमस पेपर जो होता है उसका कलर ब्लू से रेड में कन्वर्ट हो जाता है, इसका मतलब होता है वो एसिडिक होगा, और एसिडिक जो होता है उसका पीएच लेवल होता है सात से कम। जीरो और सात के बीच में जो होता है वो होता है एसिडिक, और सात से लेकर चौदह के बीच में जो होता है वो होता है बेसिक, और जिसका सेवन होता है वो होता है न्यूट्रल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Why Gandhi ji taken off the non cooperation movement. तो ये आपको पता ही होगा, हम अपने चैनल पे ही चार से पांच बार इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं कि गांधी जी के द्वारा जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था वो क्यों खत्म कर दिया गया था। तो चौरा चोरी इंसिडेंट जो हुआ था उसकी वजह से गांधी जी ने नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट को बंद कर दिया था, खत्म कर दिया था। तो ये क्वेश्चन पूछा गया आज की शिफ्ट में। आज की शिफ्ट में ज्यादातर जितने भी जीएसजीके से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं उनका लेवल काफी ईजी रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which is the sixth largest country of the world in area. तो इस क्वेश्चन का आंसर भी ज्यादातर आपको पता होगा कि छठे नंबर की सबसे बड़ी कौन सी कंट्री है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया जो है ये छठे नंबर की सबसे बड़ी कंट्री है पूरी दुनिया की एरिया में। अब आपको बाकी कंट्रीज का भी याद रखना है क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं और खास तौर से आपको इंडिया का पता होना चाहिए कि इंडिया सातवें नंबर की सबसे बड़ी कंट्री है। अब अगर पहली कंट्री की बात करी जाए तो वो रहेगी रशिया। रशिया सबसे बड़ी कंट्री है दुनिया की। दूसरे नंबर पे है कनाडा, तीसरे नंबर पे होती है अमेरिका, चौथे नंबर पे चाइना, पांचवें नंबर पे ब्राजील, छठे नंबर पे ऑस्ट्रेलिया और सातवें नंबर पे इंडिया। तो टॉप सात कंट्रीज जो है ये आपको जरूर याद रखनी है, इनके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Third Buddhist council was held under the patronage of. तो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुई थी उस टाइम पे किंग कौन था, तो ये क्वेश्चन पूछा गया, तो हमारा आंसर हो जाएगा अशोक। तो किंग अशोक जो थे ये उस टाइम पे किंग थे जब थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी। अब जितनी भी होती हैं चारों इंपॉर्टेंट रहती हैं। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुई थी इसमें कौन थे, तो इसमें थे अजात शत्रु। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल के टाइम पे कौन थे, तो काला अशोक थे सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल के टाइम पे। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के टाइम पे हो गए सम्राट अशोक। और फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुई थी उस टाइम पे जो किंग थे वो कौन थे, तो वो रहेंगे कनिष्क। चारों इंपॉर्टेंट रहते हैं और चारों के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। इनका जो वेन्यू रहता है वो भी आपको पता होना चाहिए। पहले का था राजगीर, दूसरे का होता है वैशाली, थर्ड का होता है पाटलिपुत्र और फोर्थ का होता है कुंडलवन। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। बाकी इंपॉर्टेंट रहते हैं, ईयर्स भी पूछ लिए जाते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। आप एक बार इसको जरूर स्टडी करें। अलग अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which of the following lens is used by dentist. तो एक ये क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि डेंटिस्ट जो होते हैं उनके द्वारा कौन सा लेंस होता है जो कि यूज करा जाता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा कॉन्केव लेंस। तो कॉन्केव लेंस जो होते हैं इनका यूज करा जाता है डेंटिस्ट के द्वारा। Who was the chairman of NITI Aayog in 2015? तो नीति आयोग से दूसरा क्वेश्चन पूछा गया। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि प्लानिंग कमीशन का नाम बदलकर नीति आयोग कौन से साल में रखा गया था, तो आपका आंसर था 2015। तो 2015 में मतलब सबसे पहले जो नीति आयोग जब स्टैब्लिश हुई थी उस टाइम पे चेयरमैन कौन थे, तो हमारा आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। तो नरेंद्र मोदी जो कि प्राइम मिनिस्टर रहेंगे उन वो ही चेयरमैन थे नीति आयोग के। नीति आयोग जो होती है इसके जो भी चेयरमैन होते हैं वो होते हैं करंट प्राइम मिनिस्टर। तो ये आपको ध्यान रखना है, नीति आयोग के चेयरमैन रहेंगे Narendra Modi.
Which of the following is not a element. तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से कौन सा एक एलिमेंट नहीं होता, तो आपका आंसर था सिलिका। सिलिका जो होता है ये एलिमेंट नहीं होता, ग्रेफाइट भी एलिमेंट है और मैग्नीशियम भी एलिमेंट होता है। India is not a member of which of the following organisation. तो आपसे एक ये क्वेश्चन पूछा गया था कि इंडिया इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मेंबर नहीं है, तो हमारा आंसर हो जाएगा नाटो। तो नाटो जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका मेंबर नहीं है भारत। बाकी तीनों जो ऑर्गेनाइजेशन रहेंगी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर है भारत, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का टेम्परेरी मेंबर है भारत, और जी ट्वेंटी जो होता है उसका भी मेंबर रहेगा भारत। तो इन तीनों ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर रहेगा भारत, बस एक नाटो जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका मेंबर नहीं है भारत। तो ये आपको ध्यान रखना है कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन हैं, उनके कौन कौन मेंबर कंट्रीज हैं, ये आपको जरूर पता होना चाहिए, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। इसके ऊपर एग्जाम में काफी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, First Lok Sabha election held in which year. तो पहला लोकसभा इलेक्शन जो हुआ था वो कौन से साल में हुआ था? ये रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले भी एग्जाम में पूछा जा चुका है और अब ये दोबारा पूछा गया। तो हमारा आंसर हो जाएगा 1952। 1952 में पहला लोकसभा इलेक्शन हुआ था। Brihadeeswara temple is located in which state of India. तो हमने आपको पहले ही बताया था कि टेम्पल्स के ऊपर भी लगातार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो बृहदेश्वर टेम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया कि ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है, तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है, तो वहां पे लोकेटेड है बृहदेश्वर टेम्पल, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टेम्पल रहता है और अक्सर एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। Who is known as the iron man of India. तो जितने भी निकनेम्स रहते हैं, खास तौर से जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं उनसे रिलेटेड जो भी निकनेम्स रहते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं और ज़रूर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो तो आयरन मैन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता था? तो हमारा आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो हैं इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता था। How many Indian states share boundary with Nepal. तो आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा गया था कि इंडिया की कितनी स्टेट्स हैं जिनकी बाउंड्री शेयर होती है नेपाल के साथ, तो तो हमारा आंसर हो जाएगा पांच। टोटल पांच स्टेट्स हैं जिनकी बाउंड्री शेयर होती है नेपाल के साथ। अब ये जो स्टेट्स रहेंगी इनका आपको नाम जरूर याद रखना है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो उत्तराखंड हो गई, उत्तर प्रदेश हो गई, बिहार हो गई, वेस्ट बंगाल हो गई और सिक्किम हो गई। ये टोटल पांच स्टेट्स हैं जिनकी बाउंड्री शेयर होती है नेपाल के साथ। साथ ही साथ जो हमारी बाकी नेबरिंग कंट्रीज हैं उनके साथ इंडिया की कौन सी स्टेट की बाउंड्री शेयर होती है, आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Heart blood pumps, lungs dash. तो हार्ट जो होता है वो ब्लड पंप करता है, लंग्स क्या करती हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा रेस्पिरेशन। आपको ऑप्शन में रेस्पिरेशन दिया गया था, तो रेस्पिरेशन जो होता है ये काम होता है लंग्स का, ब्लड पंप जो होता है ये काम होता है हार्ट का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Total temporary member countries of United Nation Organisation are. तो एक ये क्वेश्चन पूछा गया था कि टोटल टेम्परेरी मेंबर कितनी है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की। तो परमानेंट मेंबर तो आपको पता होगा कि टोटल पांच परमानेंट मेंबर हैं यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के, उनके नाम भी हम काफी बार डिस्कस कर चुके हैं, आपको जरूर याद होगा। तो टेम्परेरी मेंबर कंट्रीज पूछा गया था आज की शिफ्ट में, तो वो हो जाएंगे दस। टोटल दस टेम्परेरी मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के, जिनमें भारत भी शामिल है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, FAME two is related to. तो फेम टू से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था कि फेम टू जो होता है ये किस चीज से रिलेटेड होता है, तो ये क्या है, तो ये एक वी, तो ये एक व्हीकल सब्सिडी है, व्हीकल सब्सिडी होती है FAME two. What is the full form of NABARD. तो नबार्ड जो होता है उसकी फुल फॉर्म पूछी गई थी, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले एक बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और अब ये दोबारा रिपीट हुआ है। तो नबार्ड की फुल फॉर्म होती है National Bank for Agriculture and Rural Development, ये फुल फॉर्म रहेगी नबार्ड की। तो फुल फॉर्म्स के ऊपर भी लगातार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, हर एक शिफ्ट में एक से दो क्वेश्चन आपको जरूर मिल रहे हैं फुल फॉर्म्स के ऊपर। Amanpreet Singh is related to which game. तो रिलेटेड गेम से भी क्वेश्चन पूछा गया आज की शिफ्ट में, अमनप्रीत सिंह जो है ये कौन से गेम से रिलेटेड है, ये क्वेश्चन पूछा गया, तो हमारा आंसर था शूटिंग। तो शूटिंग से रिलेटेड होते हैं Amanpreet Singh. Final decision of cabinet ministers is taken by whom to president. तो फाइनल डिसीजन जो होता है कैबिनेट मिनिस्टर्स का, उसको प्रेसिडेंट तक कौन ले जाता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर। तो प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं वो प्रेसिडेंट तक ले जाते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स के फाइनल डिसीजन को। वाई स्काई अपीयर्स ब्लू। तो स्काई जो होता है, आसमान जो होता है, वो हमें नीले कलर का क्यों दिखता है, तो ये हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से जो आसमान होता है वो हमको नीला कलर का दिखता है। Civil services day is observed every year on. तो ये क्वेश्चन भी हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, जो हमारे डेज की सेपरेट वीडियोस हैं उसमें हमने काफ़ी बार डिस्कस करा है कि सिविल सर्विसेज डे जो होता है ये कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है, तो हमारा आंसर था 21 अप्रैल। हर साल 21 अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है सिविल सर्विसेज डे। तो हर शिफ्ट में डेज के ऊपर भी लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा और आगे आने वाली शिफ्ट में भी जरूर पूछा जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और हमने जो स्पेशल प्लेलिस्ट तैयार करी है RRB NTPC 2020 एग्जाम के लिए, उनको आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं या फिर उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिनसे आपको काफ़ी मदद मिलेगी आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। धन्यवाद दोस्तों।